तो दोस्तों, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, यह है दुनिया की सबसे छोटी और Fastest ट्रेन जिसका इस समय ट्रायल रन चल रहा है। इस ट्रेन को Hyperloop वन नाम की कंपनी ने बनाया है। सर, ये एक Pilot Project है दुनिया की पहली मैग्नेटिक लेविएशन से चलने वाली ट्रेन का। दोस्तों, मैं आपको ये जानकारी के लिए बता दूं कि फ्यूचर में इसी टेक्नोलॉजी के ऊपर ट्रेन और बसेस चला करेंगी। भारत में भी इस तरह की Fastest ट्रेन बनाने के लिए काफी सारे प्रयास किए जा रहे हैं, जिसमें मुंबई से दिल्ली सिर्फ एक घंटे में ही पहुंच पाएंगे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Hyperloop ट्रेन के बारे में, जो कि दुनिया की सबसे Fastest ट्रेन है और जिसको टाटा कंपनी आईआईटी मद्रास मिलकर बना रहे। हाल ही में उन्होंने एक Pilot Project बनाया था जो कि काफी ज्यादा सक्सेसफुल रहा था। अब इसके ट्रायल रन के लिए एक टेस्ट ट्रैक को डेवलप कर रहे जो कि एक से लेकर दो किलोमीटर तक का होगा, जहां पर फिर दुनिया की पहले Hyperloop की टेस्टिंग की जाएगी। इसी के साथ साथ एक पुणे बेस्ड स्टार्टअप है कि कार्गो Hyperloop पर काम कर रहे, यानी कि ये कंपनी इस्तेमाल करेगी Hyperloop का गुड्स ट्रांसपोर्टेशन के लिए। और अगर ये कंपनी ये काम करने में सक्सेसफुल हो जाती है, इससे जो हमारा लॉजिस्टिक कॉस्ट और जो ट्रांसपोर्टेशन है वो काफी ज्यादा फास्ट हो जाएगा। तो चलिए अब और डिटेल में समझते हैं आखिर ये Hyperloop टेक्नोलॉजी काम कैसे करती है। इसी क्या वीडियो में देख पा रहे हो, यहाँ पर एक ट्यूब बनाया गया है जिसके अंदर ये पॉट्स है और इन्हीं पॉट्स के अंदर लोग बैठकर एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करते हैं। ये जो पॉट्स है ये मैग्नेटिक लेविएशन सिस्टम से चलते हैं। बेसिकली यहाँ पर मैग्नेट्स का इस्तेमाल करके इन पॉट्स को चलाया जाता है। दुनिया के बहुत से बड़े बड़े देश Hyperloop प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं और भारत भी उनमें से एक है। Hyperloop की जो स्पीड होती है वो बारह सौ से लेकर दो हज़ार किलोमीटर प्रति आवर की होती है। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया मुंबई से दिल्ली का सफर सिर्फ एक घंटे में ट्रेवल कर पाएंगे। लास्ट में दिल्ली से मुंबई के बीच में जो इलेक्ट्रिकल हाईवे बन रहा है वहां पर Hyperloop को चलाने की बात चल रही थी, लेकिन बाद में प्रोजेक्ट को ड्रॉप करना पड़ा क्योंकि तब तक इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं हुई थी। लेकिन क्योंकि अब आईआईटी मद्रास के इन स्टूडेंट्स ने प्रॉमिसिंग सक्सेसफुल Hyperloop प्रोजेक्ट बनाकर दिखाया है, जिसको फंडिंग टाटा और रेलवे कर रही है, तो देखते हैं अब इस पर क्या होता है। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी अपडेट, इस पर आपकी क्या राय मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जय हिंद।